हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे rose plant के लिए, जो rose plant सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है और बहुत खूबसूरत फ्लावर होते हैं। तो इनके बारे में जो जो हमें काम करने हैं इस टाइम जनवरी एंड फरवरी में, वो काम आपको बताऊंगी जिससे आपके पास बड़े बड़े फ्लावर आए और बहुत खूबसूरत आपका गार्डन फूलों से, रोज़ के फूलों से भर जाए। बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है जो हमें जनवरी एंड फरवरी में करना होता है, जिससे हमें अच्छी फ्लावरिंग लेनी होती है। और वो कुछ टिप्स भी बताती जाऊंगी, कुछ ऐसा फर्टिलाइज़र भी बताऊंगी जिससे आपका प्लांट में जो प्रॉब्लम है या फूल बढ़ नहीं रहे हैं या फूल बहुत छोटे-छोटे आ रहे हैं, तो जिससे आपका प्लांट, rose plant बहुत अच्छी, देखिए लीव्स अच्छी हैं तो फ्लावरिंग भी बहुत अच्छा आएगा, फूल भी बहुत प्यारे प्यारे आपके आएंगे। तो रोज़ तो सभी को बहुत पसंद है। बहुत ज़रूरी जो काम है, पहली बात तो मैं आपको सबसे नंबर वन से स्टार्टिंग करती हूँ। रोज़ में पानी अच्छे से देते रहिए और अल्टरनेट दीजिए, डेली मत दीजिए। मिट्टी अगर ड्राई हो थोड़ी सी तभी पानी देते हैं, तो जिससे हमारे प्लांट में बहुत अच्छा एनर्जी मिलती है, जिससे वो पानी जो हम डालते हैं मिट्टी सूखने के बाद वो उसका खाद का काम करता है। हम जो लिप के फर्टिलाइज़र इसमें देते हैं वो कौन सी देते हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ। ज़्यादातर हम लिप के फर्टिलाइज़र नीम खली और मस्टर्ड खली की टी बनाते हैं, जो आप मेरी वीडियो नंबर 26 में जाकर चेक कर सकते हैं। बहुत ईजी बनने वाला है वो फर्टिलाइज़र। आप महीने में दो बार देती रहिए, ये अगर आप हफ्ते में देना चाहें तो वो भी बहुत अच्छा है, और महीने में दो बार दीजिए वो भी बहुत अच्छा है। वो एक गिलास सिर्फ देना होता है और बहुत अच्छी लीव्स और लीव्स के साथ फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी आती है। आपने हम क्या-क्या ऐसी और चीज़ें हैं जो नहीं करते, हम कभी अपने rose plant में जल्दी कटिंग नहीं करते हैं और सोचते हैं कि कटिंग कर देंगे तो हमारा प्लांट ख़राब हो जाएगा। नहीं, देखिए पत्तियां जो पुरानी होती हैं उनको तो गिरना ही होता है, तो इसलिए समझ लीजिए कि जब पत्तियां आपकी बहुत सारी हों, पत्तियां गिर रही हों या झाड़ की तरह आपका प्लांट हो गया तो उसमें फ्लावरिंग आ रही है, मैं छोटी-छोटी आ रही है, तो हम इसलिए छोटी-छोटी आती है कि उसको प्रूनिंग की ज़रूरत है, कटिंग की ज़रूरत है। तो हम ये सब जितनी झाड़ियाँ दिख रही हैं, ज़्यादा ज़्यादा प्लांट दिख रहे हैं, उनको पहले तो अच्छे से प्रूनिंग कर दीजिए, हार्ड प्रूनिंग कर दीजिए, फिर देखिए ग्रोथ आपको कितनी अच्छी मिलने वाली है और इसके साथ साथ अच्छी फ्लावरिंग भी मिलेगी। तो मैं देखिए पहले सबको प्रैक्टिकल करके दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से आप अपनी जो बहुत ज़्यादा हो गई हैं पत्नी लीव्स की, लीव्स के साथ ब्रांचेस, उन ब्रांचेस को काट दी। इसलिए बगल वाली मैंने इसलिए नहीं काटी, इसमें कली है, एक खिल ज़्यादा अच्छा लगता है फूल थोड़ा, तो ये मैं सब कटिंग कर दूंगी, ये सारी अच्छे से हार्ड प्रूनिंग कर दूंगी और जिससे हमारे प्लांट में अच्छी ग्रोथ आएगी। तो ये प्रूनिंग ज़रूर इस टाइम कर दीजिए आप, और वही प्रूनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है हमारे फूल के लिए। तो देखिए अच्छे से देखिए कितनी सारी झाड़ सी हो गई है और पत्तियाँ भी छोटी हो रही हैं, तो इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए हमें बहुत ज़रूरी ये काम है। अब हमें क्या करना होता है, इसके बाद हमें अपने प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी वो काम है, खाद देना, खाद के पहले हमें गुड़ाई करना, हमें पहले सब जब भी खाद दे पहले अपने पॉट को खाली अच्छे से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद मैं पानी डाल चुकी हूँ, आप पहले से सुखा लीजिएगा मिट्टी हल्की सी, फिर गुड़ाई कीजिए। तो हम जो खाद बन देते हैं वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, जिससे हमारे प्लांट बहुत अच्छी फ्लावरिंग दे सके। तो जो खाद हम बनाते हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके प्लांट के लिए। तो चलिए देखते हैं कौन सी खाद है और जो जो मैं चीज़ें डालती हूँ वो ईज़िली आपके कहीं भी नज़दीकी नर्सरी है या कुछ चीज़ें तो आपके घर में मिल जाती हैं, कुछ चीज़ें आपके नर्सरी में मिल जाती हैं, तो ये मिला के हम एक मिक्सचर तैयार करते हैं जो rose plant के लिए बहुत अच्छा होता है। तो देखिए हम केमिकल यूज़ नहीं करते, सिर्फ नेचुरल चीज़ से ही। सबसे पहले तो देख रहे हैं ये चार चीज़ें मैं देती हूँ और इसमें अगर आप जो मैं और बताऊँ और भी ऐड कर लें, वो मेरे पास ख़त्म हो गई है। राख, राख से ये होता है कि राख से हमारे प्लांट में फंगस नहीं लगती, कोई बैक्टीरिया पैदा नहीं होता। राख में खुद इस तरह से चीज़ें होती हैं जो हमारे प्लांट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जो बहुत ज़रूरी होती है। अब बात कर लेते हैं बोन मील। अगर आप बोन मील डालना चाहें तो डालिए, नहीं डालना चाहते कोई बात नहीं, आप उसकी जगह दूसरी चीज़ लीजिए। आप बात कर लेते हैं गोबर की खाद, ये भी बहुत अच्छी होती है, नेचुरल होती है, इसको भी ज़रूरी है आपके लिए। मैंने एक मुट्ठी ले रखी है। अब ये जो खाद देख रहे हैं इसमें मैंने चाय पत्ती है और इसी में मेरे मैं बनाना पील्स की खाद को मैंने ऐड करके एक साथ में ज़रा सा मिला के रख लेती हूँ। अब हम इस सबको अच्छे से मिक्स करें। इसमें कोयला भी होना बहुत ज़रूरी, कोयला हमारे प्लांट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जिससे हमारे बॉडी के लिए भी कोयला बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसी तरह हमारे प्लांट के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है। तो कोयले को भी ऐसे इस तरह से मिक्सचर कर लीजिए बढ़िया से। अब मैं इसे आपका अंदाजे से दो मुट्ठी आप अपने हर प्लांट में डालते डाल दीजिए, जिससे आपका प्लांट बहुत एनर्जी से भरपूर हो जाएगा और बहुत अच्छी फ्लावरिंग देगा। तो ये सब मैंने गुड़ाई कर ली बहुत अच्छे से। इस तरह फैला लीजिए। आप इसको डालते ही मात्र आप दस दिन के अंदर अंदर देखेंगे कितनी अच्छी ग्रोथ है और कितनी अच्छे से आपका प्लांट सर्वाइव कर रहा है। और जब भी फ्लावरिंग आई तो देखिए फ्लावरिंग कितनी अच्छी होती है, बड़ी होती है। तो जब हम नीम लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहेंगे और ये इस तरह से खाद हमने अभी दे दी है, अब इसके बाद हमें ये देनी है, सिर्फ जब देनी है जब हमारे प्लांट में अच्छी फ्लावरिंग स्टार्टिंग हो जाए, जब एक महीने में या बीस दिन में। तो इस तरह से अब जो कटिंग हमारी बची हुई होती है तो हमें इस टाइम कटिंग लगाने का बहुत अच्छा सीज़न है, जैसे फरवरी में, जनवरी में एंड फरवरी में बहुत अच्छा सीज़न होता है हर कटिंग लगाने के लिए। तो देख रहे हैं ना, नई ब्रांच हमने जो काटी है अभी पुरानी ब्रांच, उसमें भी देखिए न्यू न्यू लीव्स आ रही हैं। तो इसी तरह ग्रोथ का टाइमिंग है, इस टाइम ये ग्रोथ का टाइमिंग है बहुत अच्छा। तो इस टाइम आप कटिंग लगा सकते हैं, कितनी भी हार्ड प्रूनिंग कटिंग लगा सकते हैं, सॉफ्ट कटिंग लगा सकते हैं और लगा के थोड़ा शेड में रखिएगा। एकदम डायरेक्ट धूप, जो भी धूप तो इतनी तेज़ नहीं होती, मतलब तब भी थोड़ा सा धूप से बचाइएगा।
कोहरे से थोड़ा सा बचाना पड़ेगा। अब इतना इतना ज़्यादा कोहरा नहीं पड़ेगा तो थोड़ा नॉर्मली कोहरा पड़ेगा जिससे आपका प्लांट अच्छे से सर्वाइव भी करता रहेगा। अब बात कर लेते हैं हमारे प्लांटों में एक चीज़ की प्रॉब्लम इस टाइम बहुत फेस करनी पड़ती है। छोटे छोटे कीड़े होते हैं जो हमारी कलियों में लग जाते हैं तो हमारी कलियाँ ख़राब कर देते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, इसके लिए सिर्फ आपको नीम ऑयल का स्प्रे करना होता है। नीम ऑयल आपको हर नज़दीकी शॉप में मिल जाएगा। मैं इसमें अपने वीडियो पे लिंक भी डाल दूँगी और बोन मील का भी लिंक डाल लूँगी, आप वहाँ से परचेस करना चाहें तो, तो ले सकते हैं, बहुत ईजी मिल जाएगा। वो स्प्रे आप करते रहिएगा हर पंद्रह दिन में, तो कभी इस तरह से प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो चलिए मैंने आपको कुछ टिप्स बता दिए जो rose plant के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर इसके अकॉर्डिंग और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो हमारे वीडियो पे कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।